जय हिंद डिफेंस लवर्स, आज की टॉप हेडलाइंस कुछ इस प्रकार है। जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान द्वारा स्पॉन्सर्ड दो सुअर हुए होरीफाइड। प्रेडेटर ड्रोन्स वाले डील को डिस्कस करने के लिए अमेरिका से टीम पहुंच चुकी है भारत। ब्रह्मोस एरोस्पेस के फॉर्मर इंजीनियर को पाकिस्तान के लिए जासूसी करने के आरोप में आजीवन कारावास की सजा। लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक विदेशी ताकतों ने किया था भारत के इलेक्शंस को मैनिपुलेट करने के लिए ढेर सारी फंडिंग। और जापान के दो F thirty five A fighters को करनी पड़ी इमरजेंसी लैंडिंग। कल रात को पुलवामा में स्पेसिफिक इंटेलिजेंस इनपुट के आधार पर इंडियन आर्मी और जम्मू कश्मीर पुलिस ने एक जॉइंट ऑपरेशन लॉन्च किया था और इस रीजन में आतंकियों के मौजूद होने के इनपुट्स मिले थे और फिर इसके बाद एरिया की घेराबंदी की गई, आतंकियों के साथ कॉन्टैक्ट स्टैब्लिश हुआ और अभी जिस समय हमें वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं तब तक आई रिपोर्ट्स के मुताबिक इस मुठभेड़ में पाकिस्तान द्वारा स्पॉन्सर्ड दो सुअरों को सफलतापूर्वक होरीफाइड कर दिया गया है और होरीफाइड किए गए दोनों सुअरों की बॉडीज भी रिकवर कर ली गई है। और ढेर किए गए इन दोनों सुअरों में से एक का नाम है रियाज अहदर, जो कि लश्कर से था और ये दो हज़ार पंद्रह से ही एक्टिव था, और जबकि दूसरे का नाम है रईस अहदर और ये दो हज़ार इक्कीस से एक्टिव था और लश्कर के साथ जुड़ने से पहले ये जैश के साथ था। लेकिन इन दोनों सुअरों को हमारी फोर्सेस ने अब हमेशा के लिए डीएक्टिवेट कर दिया है। इसके अलावा एक इंटरेस्टिंग अपडेट यह है कि जैसा कि पहले के अपडेट में हमने आपको बताया था कि मालदीव्स की गवर्नमेंट ने इसराइल हमास कॉन्फ्लिक्ट के चलते अब जो इसराइली नागरिक हैं तो उनकी एंट्री मालदीव्स में बैन करी है। लेकिन अब एक इंटरेस्टिंग चीज़ ये देखने को मिली है कि मालदीव के इस फैसले के बाद अब इसराइल ने अपने नागरिकों को भारत के बीचेस को एक्सप्लोर करने के लिए कहा है। और इस पर भारत में इसराइली एम्बेसी ने अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से ट्वीट करते हुए ये लिखा कि जैसे कि मालदीव ने अब इसराइलियों के आने पर बैन लगा दिया है, तो नीचे दिए गए ये कुछ खूबसूरत और अद्भुत भारतीय समुद्र तट हैं जहां इसराइली पर्यटकों का हार्दिक स्वागत होता है और बेहद आदर सत्कार किया जाता है। और हमारे डिप्लोमेट्स द्वारा यात्रा की गई जगहों के आधार पर इसराइल इन इंडिया के कुछ सुझाव हैं। इकोनॉमिक टाइम्स की लेटेस्ट रिपोर्ट के मुताबिक भारत के साथ M Q nine B drones की डील को डिस्कस करने के लिए अमेरिका से एक टीम ऑलरेडी भारत में मौजूद है और फिलहाल अब इस डील में टेक्नोलॉजी शेयरिंग को लेकर बातचीत चल रही है और इस पूरी डील की एक्चुअल कॉस्ट क्या रहेगी तो उस पर अभी कुछ भी फाइनल नहीं हुआ है। और जैसे कि आप सभी इस बात से अवेयर होंगे कि इस डील के तहत भारत इकतीस M Q nine B drones को खरीदेगा, जिसमें से पंद्रह मैरीटाइम रोल्स के लिए होंगे। और जबकि ऑफिशियल्स के मुताबिक जनरल एटॉमिक्स ने इस ड्रोन के कुछ इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स भारत में मैन्युफैक्चर करने की इच्छा भी जताई है और भारत चाहता है कि इस ड्रोन के अधिक से अधिक हिस्से भारत में ही स्थानीय तौर पर मैन्युफैक्चर हो। हालांकि वेस्ट एशिया में कुछ नॉन स्टेट एक्टर्स द्वारा इस ड्रोन को शॉट डाउन किए जाने की हाल ही में कुछ रिपोर्ट्स भी देखने को मिली थी और इन रिपोर्ट्स के बाद इंडियन आर्म फोर्सेस ने भी इन ड्रोन्स को लेकर अपने कंसर्न्स एक्सप्रेस किए हैं। और जबकि एक M Q nine Reaper drone तो अभी हाल ही में कुछ दिनों पहले यमन में हौथी रेबल्स द्वारा शॉट डाउन किया गया है।
लेटेस्ट मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक आज सोमवार को नागपुर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने ब्रह्मोस एरोस्पेस के फॉर्मर इंजीनियर निशांत अग्रवाल को पाकिस्तान की I S I के लिए जासूसी करने के आरोप में ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट के तहत आजीवन कारावास की सजा सुनाई है। और इन पर आरोप है कि ब्रह्मोस मिसाइल से संबंधित क्लासिफाइड इन्फॉर्मेशन इन्होंने अपने पर्सनल लैपटॉप में रखी थी, जो कि फिर बाद में बाहर लीक हुई। और इस बात की भी संभावना है कि पाकिस्तानी इंटेलिजेंस ऑपरेटिव ने इन्हें हनी ट्रैप किया है और इसलिए इन्हें आजीवन कारावास के साथ साथ तीन हज़ार रुपये का फाइन और चौदह वर्षों के कठोर कारावास की सज़ा भी सुनाई गई है। आपको बता दें कि निशांत अग्रवाल को दो हज़ार अठारह में महाराष्ट्र और यू पी ए टी एस और मिलिट्री इंटेलिजेंस के जॉइंट ऑपरेशन में गिरफ्तार किया गया था और ये नागपुर में कंपनी के मिसाइल सेंटर के टेक्निकल रिसर्च सेक्शन में काम करते थे। इसके अलावा एक अपडेट यह है जिसमें टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट में सीनियर ऑफिसर के हवाले से बताया गया है कि अब से जो भी आर्मी के मेडल्स उसकी यूनिफॉर्म की डिसरिस्पेक्ट करेगा तो उसे आर्मी के द्वारा बख्शा नहीं जाएगा। और आर्मी हेडक्वार्टर ने इस तरह के उल्लंघन पर अपना कड़ा रुख अपनाया है। और आर्मी की स्ट्रॉन्ग वार्निंग खास तौर पर उस इंसिडेंट के बाद आई है जब अभी हाल ही में एक Noida based event management firm के एम्प्लॉयज़ ने एक फंक्शन में आर्मी मेडल्स पहन रखे थे और आर्मी द्वारा एफ I R दर्ज करने की वार्निंग के बाद इस कंपनी ने इन मेडल से जुड़े हुए सम्मान और अखंडता की घोर उपेक्षा के लिए लिखित रूप में माफ़ी भी मांगी है और कंपनी ने आर्मी को आश्वासन भी दिया कि वे भविष्य में ये गलती नहीं दोहराएंगे। तो जैसे कि कल चार जून को लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस के रिजल्ट्स अनाउंस हो जाएंगे, लेकिन भारत के इलेक्शंस को लेकर भी कुछ ऐसी रिपोर्ट्स देखने को मिली थी जिसमें कहा गया था कि कुछ Foreign Powers भारत के इलेक्शंस में अपना हस्तक्षेप करने का प्रयास कर सकते हैं और उनमें से एक चीन का नाम खास तौर पर सामने आया था। और जबकि अभी कुछ ही दिनों पहले ओपन ए आई की रिपोर्ट में एक इजरायली कंपनी का नाम भी सामने आया जिसमें कहा गया था कि इस कंपनी ने भारत के इलेक्शंस में हस्तक्षेप करने का प्रयास किया था। लेकिन कल चार जून को भारत के लोकसभा चुनाव के रिजल्ट्स के अनाउंसमेंट से पहले अब एक और बड़ा खुलासा हुआ है जिसमें इस बात को एक्सपोज किया गया है कि कैसे भारत के इलेक्शंस के रिजल्ट्स को प्रभावित करने के लिए कुछ विदेशी ताकतों द्वारा मिलियंस में फंडिंग की गई है। इस रिपोर्ट में बताया गया कि कैसे कुछ मीडिया आउटलेट्स को फंडिंग उपलब्ध कराई गई थी, वोटर्स के डिसीजन को बदलने की पूरी कोशिश की गई थी और बहुत ही खतरनाक तरह के नैरेटिव गढ़े गए थे। और कहा गया कि इसके पीछे जो इंसान है उसका नाम है क्रिस्टोफ जेफ्रेलॉट। इसके साथ ये भी बताया गया कि भारत को बांटने वाला कास्ट सेंसस का नैरेटिव फ्रांस से आया, जबकि क्रिस्टोफ जेफ्रेलॉट को भारत के बारे में काफ़ी कुछ लिखने पढ़ने वाले इंसान के रूप में जाना जाता है। यानी कि इस चुनाव में फ्रांस की मीडिया ने कुछ ज़्यादा ही इंटरेस्ट लिया था और ये सारे मीडिया क्रिस्टोफ जेफ्रेलॉट को ही एक एक्सपर्ट के तौर पर कोट किया करते थे। इस रिपोर्ट में और भी कई बड़े बड़े नाम सामने आए हैं जिन्होंने भारत के इलेक्शन प्रोसेस में हस्तक्षेप करने का प्रयास किया है। और इस पूरी रिपोर्ट का लिंक हम आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप उस पूरी रिपोर्ट को पढ़ सकते हैं। और अगर आप इस पूरी रिपोर्ट को पढ़ेंगे तो आपको एक बात नोटिस होगी कि इसमें केवल एक खास तरह के नैरेटिव को ही टारगेट किया गया है और मुख्य रूप से भारत की रूलिंग पार्टी के अगेंस्ट है।
आज सोमवार को नॉर्दर्न जापान में कॉमर्शियल एयरपोर्ट पर जापान के दो F thirty five A stealth fighters को इमरजेंसी लैंडिंग करनी पड़ी है। हालांकि अच्छी बात यह है कि इस इमरजेंसी लैंडिंग में किसी भी तरह की इंजरीज या डैमेज नहीं हुआ है। ऑफिशियल रिपोर्ट के मुताबिक ये दोनों फाइटर जेट्स अपनी ट्रेनिंग फ्लाइट पर थे और इसी दौरान इन एयरक्राफ्ट में कुछ अनस्पेसिफाइड मैकेनिकल प्रॉब्लम्स डेवलप हुई और जिसके चलते फिर इन एयरक्राफ्ट को इमरजेंसी लैंडिंग करनी पड़ी। हालांकि ये प्रॉब्लम्स एक्चुअल में किस तरह की थी तो इसके बारे में डिटेल्स ऑफिशियल्स की तरफ से शेयर नहीं की गई है। और अब समय है आज के इतिहास का। आज के दिन दो हज़ार उन्नीस में अरुणाचल प्रदेश में A N thirty two aircraft के क्रैश में हमने अपने तेरह एयर वॉरियर्स को खोया था। आज के दिन दो हज़ार सात में जम्मू कश्मीर में अपने अदम्य साहस और वीरता का परिचय देते हुए कैप्टन गौतम शर्मा वीरगति को प्राप्त हुए थे। आज के दिन उन्नीस सौ छप्पन में नागालैंड में मिलिटेंट्स का मुकाबला करते हुए सेकंड लेफ्टिनेंट पी वी रमन ने अपना सर्वोच्च बलिदान दिया था और इन्हें मरणोपरांत अशोक चक्र से सम्मानित किया गया। और आपके लिए आज का प्रश्न यह है कि इंसास राइफल्स आज तक कितनी कंट्रीज को एक्सपोर्ट की गई हैं। और अब समय है आज के टॉप थ्री कमेंट्स का, जो ये रहे आपकी स्क्रीन पर। तो हमारे आज के इस एपिसोड के लिए इतना ही। उम्मीद है आपको एपिसोड पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें। कोई भी सुझाव या सवाल हो तो उसके लिए कमेंट सेक्शन ओपन है। और अगर आपने अभी तक Defence Squad की सुपर ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो आज ही डाउनलोड करें और एक्सप्लोर करें डिफेंस की दुनिया को एक अलग तरह से। बाकी जल्द ही मिलेंगे नए एपिसोड के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।